इस कहानी की शुरुआत होती है एक छः साल की बच्ची केया से, जिसने एक दिन देखा कि उसकी माँ नए जूते पहनकर हाथ में सूटकेस लेकर बाहर जा रही थी। कुछ बताया नहीं कि कहाँ जा रही है। ऐसे आमतौर पर जब भी वो बाहर जाती थी तो पीछे से अपने बच्चों को हाथ हिलाकर जाती थी कि वो लौट आएगी, गुड बाय करके जाती थी। लेकिन इस बार उन्होंने पलट कर भी नहीं देखा। केया अपने सारे भाई बहनों में सबसे छोटी थी तो उस बेचारी को क्या समझ में आता कि अब उसकी माँ कभी लौट कर नहीं आएगी। अब इस केया का एक भाई है जोड़ी, जिससे उम्र में थोड़ा ही बड़ा है। उसने बोला, तुम चिंता मत करो, माँ बहुत जल्दी लौट आएगी, क्योंकि माएँ अपने बच्चों को छोड़कर कहीं जा ही नहीं सकती। रात हो गई, रात तक माँ लौट कर नहीं आई। रात को उसके पापा घर आए शराब पीकर, नशे में नोटिस किया कि खाना तैयार नहीं है और बीवी भी घर पर नहीं है। बेचारे बच्चों ने बताया नहीं कि उनकी माँ घर छोड़कर चली गई है। केया को मालूम है कि इसकी माँ बाप की लड़ाई होती रहती है और शायद यही वजह है कि माँ घर छोड़कर चली गई है। अब अक्सर पहले भी इसकी माँ घर छोड़कर जाती रही है, लेकिन वो बाद में लौट आती थी। लेकिन इस बार बहुत दिन हो गए, बहुत दिन हो गए वो लौट कर नहीं आई। वो रोज़ घर की चौखट पर बैठकर गली में देखती रहती थी, अपनी माँ का इंतज़ार करती रहती थी, जबकि इसके बाकी भाई बहन पूरे घर का काम कर देते थे, खाना बनाना, घर साफ करना वगैरह, और ये गली में देखती रहती थी कि कब उसकी माँ लौट कर आएगी। अब कुछ हफ्ते गुजरे, माँ फिर भी लौट कर नहीं आई। लेकिन इससे बुरी चीज़ ये हुई कि किया का एक सबसे बड़ा भाई था, वो भी घर छोड़कर चला गया। उसकी दो बहनें बड़ी वाली, वो भी घर छोड़कर चली गई। घर के बड़े फैमिली मेंबर्स यानी कि बड़े भाई बहन, वो घर छोड़कर चले गए। क्यों? क्योंकि उन तीनों को भी अपने शराबी बाप का, गुस्सेल वायलेंट बाप का बिहेवियर बर्दाश्त नहीं होता था, इसलिए। और वो इतने बड़े तो हो ही चुके थे, इतने समझदार हो चुके थे कि घर छोड़कर जा सके, अपना पालन पोषण खुद कर सके। लेकिन केया, उस बेचारी को तो अपने बड़े भाई बहनों के पूरे नाम, उम्र वगैरह कुछ पता नहीं थे। घर के निकनेम्स थे, उसी से बुलाती थी। तो अब इस घर में बचे तीन जने, केया, उसका वायलेंट शराबी फादर और उसका भाई जोड़ी। केया एक दिन अपने भाई जोड़ी से बोलती है कि अपन दोनों भी चलते हैं, भाग चलते हैं। तो जोड़ी बोला सब कुछ सही हो जाएगा, सब वापस लौट आएंगे। लेकिन एक रात यही सब बोलने वाला जोड़ी खुद चला गया घर छोड़कर। ये केया को बोलकर गया कि घर का ध्यान रखना, सब सही हो जाएगा। अरे भाई सब सही हो जाएगा तो तू क्यों जा रहा है घर छोड़कर? वो चला गया। बेचारी केया अपने वायलेंट फादर के साथ अकेली, जो कि अभी घर पर नहीं है। तो उस रात ये बिस्तर पर लेटी हुई सोचने लगी कि अब खाना कौन बनाएगा, सारे तो जा चुके हैं और पापा घर पर आएंगे तो उनको खिलाऊंगी क्या। तो इसके पास थोड़ा खाना था, इसने बचा के रखा था कि पापा आएंगे तो पापा को खिलाऊंगी। पूरी रात इंतज़ार करती रही, लेकिन पापा लौट कर नहीं आए। अगले तीन दिनों तक वो लौट कर नहीं आए। तो ये क्या करती, अपने गार्डन में जो कुछ भी लगा रहता, शलजम वगैरह, वो सब खा लेती। फाइनली जब पापा लौट कर आए, तीन दिन बाद में वापस लौट कर आए, तो केया से पूछा कहाँ गए सारे?
केया बोली, पता नहीं, मैं तो घर पर नहीं थी। तो उन्होंने उस वक्त शराब पी रखी थी, गुस्से में वो केया पर हाथ उठाने वाले थे, लेकिन नहीं उठाया। केया को रियलाइज़ हुआ कि अब जैसे भी रहना है, अपने गुस्सैल वायलेंट बाप के साथ ही रहना है। अब आप ये सोचोगे कि इसके फादर जो शराब पीते हैं इतनी, उनके पास शराब के पैसे कहाँ से आए? क्योंकि देखकर लगता नहीं ये कोई काम करते होंगे। तो इसके जो फादर है, ये वर्ल्ड वॉर सेकंड में लड़े थे। उसमें घायल होने की वजह से अभी इनको हर हफ़्ते डिसेबिलिटी चेक मिलता है। उनके पैसों से ये शराब पीते हैं। अब ऐसे ही दिन गुजरते गए, बेचारी केया, इसको तो अपनी बर्थ डेट भी नहीं पता। इसे बस इतना पता है कि मेरा बर्थडे गर्मियों के सीज़न में आता है। अभी ये सात साल की हुई गई होगी, ऐसा सोचती है। अब सुनो, अब ये कहानी गौर से सुनना, ये कहानी सत्रह साल आगे जंप करके जाती है। अभी से सत्रह साल आगे जाती है एक फायर टावर के पास में। दस दस साल के दो बच्चों को एक डेड बॉडी मिली फायर टावर पे कीचड़ के पास में। ठीक है तो ये बात इन बच्चे बताई। टाउन के लोगों में एड जैक्सन नाम का एक आदमी, उसने बोला चलो देखते हैं। उसने देखी भाई डेड बॉडी टावर पर लटकी हुई थी। बड़ा हॉरिबल सीन था। चेज एंड्रयूज नाम के बंदे की डेड बॉडी है ये। अंदाज़ा लगा के बताया गया कि ये आदमी एक वेल रिस्पेक्टेड आदमी है, अच्छा खासा शादीशुदा आदमी था और अंदाज़न इसकी डेथ कोई दस घंटे पहले हुई होगी सर। ठीक है, तो ये एड जैक्सन ने नोटिस किया कि कीचड़ में किसी के भी पैरों के निशान नहीं है सिवाय उन दो बच्चों के जिनको ये डेड बॉडी मिली है। इवन खुद डेड बॉडी के भी निशान नहीं है। कमाल है, ये एक्सीडेंट है, मर्डर है या फिर सुसाइड, कुछ समझ में नहीं आ रहा। खैर, इस कहानी को फिर से सत्रह साल पीछे ले जाते हैं केया की स्टोरी पर। अब आप ये कहोगे केया की स्टोरी में ये सत्रह साल आगे जाकर के मर्डर, ये सब कहानी जुड़ेगी। कहानी सत्रह साल पीछे जाती है केया की स्टोरी पर। तो केया अपने वायलेंट फादर के साथ में रहती है, जिसको इसकी पढ़ाई की कोई चिंता नहीं है। केया की पढ़ाई की कोई चिंता नहीं है, छोटी है अभी। तो एक लेडी बार बार केया से मिलने आती है, उसको बोलती है बेटी चल तेरा स्कूल में एडमिशन करवाऊँ, तुझे वहाँ पे फ्री का खाना भी मिलेगा खाने को। तो वो भूखी थी बेचारी, चली गई। स्कूल के प्रिंसिपल ने उसे सेकंड ग्रेड में डाल दिया, एडमिशन कर दिया, क्योंकि फर्स्ट ग्रेड के क्लासरूम्स वैसे ही फुल थे। ठीक है, किया गई सेकंड ग्रेड के क्लासरूम में। वहाँ जाकर इसने देखा कि कुछ बच्चे उसी की तरह नंगे पैर थे। वहाँ बैठी अपनी जगह पर जाकर टीचर बोली, बोलो डी ओ जी डॉग। ये डर गई। ये बोली जी ओ डी गॉड। ये सुनकर क्लास के सारे बच्चे इस पर हंसने लगे। इस बेचारी को शर्म आई, ये झुककर बैठ गई, जितना नीचे हो सके उतना नीचे झुककर बैठ गई। खैर, ये तो यहाँ पर लंच करने आई थी।
कोई यहाँ पर स्कूल में पढ़ने थोड़ी आई थी। तो दोपहर को जब इसको लंच मिला तो कोई भी इसके पास बैठकर खा नहीं रहा था। तो इस बेचारे ने क्या किया, थोड़ा खाया, बाकी छुपा लिया कि बाद में खाऊंगी। बाकी पूरा दिन स्कूल में चुप बनी रही। बच्चे इसका मजाक बनाते रहे, कीचड़ की मुर्गी बोलकर, और ये रोने लग गई। ठीक है, फिर कभी बेचारी स्कूल नहीं गई। जब स्कूल वाले इसे लेने आए तो ये जंगलों में छुप गई। ये इसकी ज़िंदगी का शुरुआती एक्सपीरियंस था स्कूल का, जो इसका बहुत बुरा रहा। तो ये अपनी बाकी की बची हुई ज़िंदगी कभी भी स्कूल पढ़ने नहीं गई। ये क्या करती थी, कीचड़ में से शेल्स कलेक्ट करती, दूसरी एक्टिविटीज़ में लगी रहती जंगल में, बाकी ये पढ़ती नहीं थी। और अपने उस अल्कोहलिक फादर के साथ में रहती थी जो रातों रातों गायब रहता था, घर नहीं आता था। ये इंतज़ार करती करती सो जाती थी। अभी भी केया को उम्मीद थी कि इसकी माँ लौट कर आएगी, लेकिन एक दिन इसकी वो उम्मीद भी ख़त्म हो गई। इसको समझ में आ ही गया कि अब उसकी माँ लौट कर नहीं आने वाली। तो वो सोचने लगी कि वो कीचड़ ही अपनी असली माँ है। इसने कीचड़ को अपनी असली माँ मान लिया। अब दोस्तों कहानी फिर से सत्रह साल आगे जाती है। ये एड जैक्सन को जो डेड बॉडी मिली है, ये इन्वेस्टिगेशन करने में लगा हुआ है कि इसकी डेथ कैसे हुई। इस बंदे का नाम है चेज एंड्रयूज, जिसकी डेथ हुई है। उस रात हुआ क्या था, इन्वेस्टिगेशन जारी है। ये एक्सीडेंट तो नहीं लग रहा, किसी ने चेज को धक्का दिया डेफिनेटली। अब कहानी फिर से सत्रह साल पीछे आ जाती है। केया के फादर, केया के अल्कोहलिक फादर एक दिन अच्छे अच्छे कपड़े पहनकर कहीं जा रहे थे। केया से बोले कि मैं जा रहा हूँ आर्मी से अपने चेक्स की रकम बढ़वाने के लिए, जो डिसेबिलिटी के लिए इनको चेक मिलते थे जिससे ये दारू पीते थे, उसकी रकम बढ़वाने के लिए। और उन्होंने केया को ये भी नहीं बताया कि कब तक लौट कर आएंगे। उसने देखा कि वो आखिरी थे जो उसके साथ रहते थे, वो भी चले गए और जाते जाते वो हाथ हिलाते गए अपने बच्ची को। उसे नहीं पता था कि इसके फादर अब लौट कर आएंगे भी या नहीं। खैर, केया के फादर के जाने के बाद केया की दोस्ती होती है एक लड़के से। इस लड़के का नाम है टेट। नाम याद रखना दोस्तों, इसका भी रोल है आगे। तो टेट से दोस्ती हो जाती है इसकी। इससे मिलने के बाद, केया से मिलने के बाद वो इसका दीवाना सा हो जाता है और इसी के बारे में सोचता रहता है। ये बेचारी केया भी बाहर की दुनिया से दोस्ती नहीं रखती थी, नॉन लिविंग चीज़ों से हमेशा बातें करती रहती थी। अच्छा हुआ जो ये लड़का इसका दोस्त बन गया। अब दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, बाकी की कहानी नेक्स्ट वीडियोस में डिस्कस करेंगे। ये कहानी बहुत ही ज़बरदस्त है दोस्तों। ये जो नोवेल है बेस्ट सेलर्स में फर्स्ट नंबर पर रही है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, बाकी का नेक्स्ट वीडियो में।